हेलो दोस्तों, और बढ़िया सब, स्वागत है आप सबका हमारे और आपके प्यारे से चैनल Cooking Mukhiya पर। आज हम बनाएंगे बहुत ही अमेजिंग मिठाई रेसिपी, जिसे बनाना तो बहुत आसान है ही, और जिसे भी खिलाएंगे पूछेंगे कैसे बनाया बिना गैस जलाए। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। इसके लिए हमने ये ड्राई फ्रूट लिए हैं, 10 से 12 बादाम, 10 से 12 काजू लिए। इसे हम ग्राइंडर जार में डाल देंगे। ड्राई फ्रूट आप अपने पसंद के ले सकते हैं। एक इलायची ली हमने। अब यहाँ पे हमने 2 चम्मच चीनी ली है और 2 चम्मच ही डेसिकेटेड कोकोनट लिया है। आप इसे स्किप भी कर सकते हो, मगर इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसे हमने पीस लिया है, देखिए इस तरह से। और इसमें हम फूड कलर डालेंगे, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, बस देखने में मिठाई अच्छी लगती है। अब यहाँ पे हमने मावा डाला है, ये हमारे पास 4 चम्मच घर का मावा था, इसको हमने डाल दिया। आप इसकी जगह ताज़ा मलाई भी ले सकते हैं। और इसे हम एक बार फिर से मिक्सी जार में चला लेंगे। तो देखिए कलर देखिए कितना शानदार आया है। अब इसे एक प्लेट में हम निकाल लेंगे। एक बार आप इस मिठाई को बनाकर ज़रूर देखना, ये बहुत ही आसान रेसिपी है और टेस्टी तो बहुत ही है। तो इसके हम इस तरह से गोल गोल laddoo बना लेंगे। अगर आपको हमारी रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे मेरे आने वाले वीडियो का लिंक आप तक पहुंच सके। तो देखिए इस तरह से हमने गोल गोल ये laddoo बना लिए हैं। इसी तरह से हम सब बना लेंगे। अब यहाँ पे हमने ये ब्रेड ली है, तो ब्रेड के हम किनारे काट देंगे और इनको हम फेंकेंगे नहीं। आप इनसे ब्रेड क्रम्ब भी बना सकते हो। तो इस तरह से हमने चारों तरफ इसकी ब्रेड को किनारे निकाल दिए हैं। ये मिठाई आप जिसे भी बना के खिलाएंगे पूछेंगे कैसे बनाया। ये बहुत ही आसान है मगर टेस्टी भी बहुत है। यहाँ पे हमने एक गिलास दूध लिया है, दूध ठंडा लें। यहाँ पे हमने ये मिल्क मेड लिया है, ये होममेड मिल्क मेड है। आप इसकी जगह मलाई और 2 चम्मच चीनी डालकर इस तरह से मिक्स कर सकते हो। अब ये हमने laddoo पूरे बना लिए थे। अब यहाँ पे ब्रेड को इस तरह से दूध में अच्छे से डिप कर लेंगे और हाथ से इस तरह से हल्के हाथों से दबा के निचोड़ देंगे और इसमें एक laddoo रख लेंगे और इस तरह से हाथ से हल्के हाथों से दबाकर इसे एक laddoo का शेप दे देंगे। इसे बनाना बहुत आसान है, आसानी से हो जाता है। तो देखिए इसी तरह से हमने दूसरी ब्रेड ली है, इसका भी इस तरह से हाथों से अच्छे से दबा दिया है। एक्स्ट्रा दूध इसका निकल गया है। तो इस तरह से हम गोल गोल बना लेंगे। इसी तरह से हमने सारा बना लिया है। एक डिश में इस तरह से हमने सजा दिया है। अब इसी के ऊपर हम ये दूध डाल देंगे इस तरह से।
हम अपनी मिठाई को इस तरह से डेकोरेट कर रहे हैं। आप अपने मनचाहे तरीके से इसे सजा सकते हैं। तो ये देखने में भी बहुत अच्छी लगती है और त्योहारों पे जब मिठाई देखने में अच्छी लगती है तो खाने में तो वो होगी ही अच्छी। तो इस तरह से हम पिस्ता से इसे गार्निश कर लेंगे। उसे फ्रिज में हम आधा से एक घंटे के लिए रख देंगे। तो देखिए आधा घंटे तक हमने इसको रख दिया था। तो ठंडा ठंडा इसे हम सर्व कर लेंगे। इसके आगे rasmalai भी फेल है, ये इतनी टेस्टी लगती है, एक बार बनाकर आप ज़रूर देखें। तो देखिए हमने काट के आपको दिखाया है और ये बहुत ही सॉफ्ट बनती है, माउथ मेल्टिंग। अगर आपको हमारी रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, take care, bye.